Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं Yamaha FZV3 के कुछ रैप थे, तो मैंने पार्ट वन भी अपलोड किया हुआ था, तो उसका रिस्पॉन्स तो अच्छा था, तो मैंने सोचा पार्ट टू भी बनाते हैं अपन। और आप लोगों की भी डिमांड थी कि FZV3 के रैप के ऊपर पार्ट टू बनाना चाहिए। और अगर किसी ने पार्ट वन नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दोनों में डाल दूँगा, तो आप जाके पार्ट वन भी देख लेना। उसमें भी मैंने कुछ अच्छे मॉडिफिकेशंस के बारे में बात की थी, तो आई होप वाली भी वीडियो आपको पसंद आएगी। और इसमें चलिए बात करते हैं। और मैंने पहले भी बताया था पार्ट वन में जब मैं बता रहा था, तो इसमें जो मैं फॉर्मेट में जिस सीरीज़ में मैं बताऊंगा इसका ये मतलब नहीं है कि उस हिसाब से इन बाइक्स के मॉडिफिकेशन अच्छे हैं, वो आपके ऊपर है आपको किस टाइप का रैप पसंद आता है। तो अब चलिए अपन बाइक के बारे में बात करते हैं। तो जो हमारी पहले नंबर की बाइक है उसमें तीन तरीके के रैप हुए थे, तो मैं लाइन से बताता हूँ। और जो अभी करेंटली रैप है उसके बारे में आप एक बार उसका लुक देख लो। लाइट ब्लू कलर में रैप है और इसमें मॉडिफिकेशंस की बात करें तो MT15 का VISOR इंस्टॉल हुआ है और क्लच लीवर प्रोटेक्टर लगे हुए हैं और KTM Duke के मिरर्स इंस्टॉल्ड हैं। तो इन सब की जो बाइंग लिंक है, अगर आप क्लच लीवर प्रोटेक्टर या फिर MT15 का जो VISOR है अगर आपको चाहिए होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप एक बार जाके चेकआउट कर लेना। और साथ ही में फ्रंट साइड में KTM RC के जो फ्रंट मडगार्ड है वो इंस्टॉल्ड है और जो Number Plate Holder है वो मे बी कस्टम मेड हो सकता है, बट उसमें भी ज़्यादा आपको कोई मेहनत नहीं करनी। अगर आप किसी लोकल शॉप में भी जाओगे तो आपका काम हो जाएगा। और एयर इनटेक का जो एरिया है फ्रंट साइड में अपने टैंक में अगर आप देखो तो वो स्टॉक FZV3 में क्रोम में आता है, बट इसमें ब्लैक रैप किया गया है और जो जाली है उसमें भी ब्लैक कलर से पेंट किया हुआ है, जो कि ज़्यादातर लोग कराते हैं। तो ये तो हो गई प्रेजेंट रैप जो है, और जो पिछले इनके रैप हुए थे उसके बारे में भी मैं बता देता हूँ। तो इस वाले लुक में और नए में ज़्यादा कुछ चेंज हुआ नहीं है, चेंजेस रैप में ही है जो हैं, जैसे गोल्डन शॉकअप रैप किया हुआ है इसमें, और पीछे जो वायर नियॉन ग्रीन आप देख रहे हो, मुझे तो डिस्क ब्रेक की ही वायर लगती है, क्योंकि और एक बंदे ने कमेंट भी पुराने वीडियो में किया हुआ था कि ये जो नियॉन ग्रीन केबल है वो ABS की वायर है। तो फ्रंट में तो मैं मान सकता हूँ कि ABS की ये ग्रीन केबल होगी, बट क्योंकि FZ single channel ABS की है तो बैक साइड में अगर इन्होंने किया हुआ है तो ये ज़्यादातर चांसेस है कि जो डिस्क ब्रेक की वायर है ये वही है। तो इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर आपको परचेज़ करना होगा तो। और इसके बाद वाला जो रैप था, इस वाली रैप में यूनिवर्सल वाइज़र या, या फिर जो फैज़र वाला वाइज़र होता है वो इंस्टॉल्ड हुआ है, और इसकी जो बाइंग लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और लीवर प्रोटेक्टर की जगह हैंड प्रोटेक्टर लगे हुए हैं, और वही सेम KTM के मिरर्स, मडगार्ड में भी कोई चेंजेस नहीं है क्योंकि सबसे पहले वाला रैप है ये। इसमें जो गोल्डन रैप है वो शॉकअप के एंड पार्ट में भी इंस्टॉल किए गए हैं, और बाकी पीछे की टेल लाइट रिमूव कर दी गई है। इसके अलावा एज सच कुछ ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं किए हुए हैं इसमें।
एक और रैप था इसी बाइक में, तो उसे भी मैं दिखा देता हूँ, हो सकता हो किसी को पसंद आ जाए वो वाला भी। तो एक आइडिया के लिए आपको मैं ये वाली फ़ोटो भी दिखा देता हूँ। अब जो हमारा अगला रैप है वो वाइट में ही था। ऑल्दो मैंने जो फर्स्ट पार्ट है उसमें वाइट वाले के बारे में बात की हुई थी, बट उसमें मैंने बोला था कि अगर ब्रांडिंग होती वाइट के टैंक में तो थोड़ा सा और अच्छा लगता। तो मुझे दो बाइक मिली थी जिसमें ये ब्रांडिंग भी थी और वो वाइट कलर की थी, तो मैंने सोचा ये पार्ट टू में भी उन्हें इंक्लूड करते हैं। तो मोड्स तो सिंपल ही हैं वैसे, जैसे कि अपना फैज़र का वाइज़र इंस्टॉल्ड है, गोल्डन शॉकअप रैप लगे हुए हैं और अप साइड में Fog Lamps इंस्टॉल्ड है। बट जो मेन लुक इन्हेंस कर रहे हैं वो वाइट रैप के कारण हो रहा है। और दूसरी FZ V3 में जो मैंने देखी थी वो ये है, ये वाली गवर्नमेंट व्हीकल है, इसलिए फ़ोटोज़ मुझे कम मिली हैं इसकी। तो जो इनके ऑनर थे उन्होंने एक ही फ़ोटो पोस्ट की थी, बट मैंने उनसे कांटेक्ट करके थोड़ा सा दो तीन फ़ोटोज़ उनसे मांगी। और इस वाली FZ में जो अलग था वो जो आप Fog Lamps देख रहे हो, फॉग लाइट्स देख रहे हो टाइप की हैं, लेग गार्ड में जो इंस्टॉल हुई हैं वो शायद जो पुलिस वाली लाइट्स होती हैं वो हैं। और ये गवर्नमेंट व्हीकल था तो ज़्यादातर यही लगता है कि ये पुलिस की व्हीकल है, क्योंकि नीचे हूटर भी लगा हुआ है। सो इसमें तो बस यही था। आई होप ये वाली जो वाइट कलर के रैप हैं ये भी आपको पसंद आई होगी। अब जो अगली बात अपन करेंगे उसमें मैं दो बाइक हैं, वो दोनों अलग-अलग बाइक हैं, तो उनके बारे में बता देता हूँ, क्योंकि ऐसा कुछ खास इसमें रैप के अलावा कुछ था नहीं जिसके मैं इनको अलग-अलग जगह रखूँ। ये वाली जो आप देख रहे हो इसे नियॉन ग्रीन में रैप किया गया है और ऐसा लग रहा है हरे कलर का कोबरा ही हो, क्योंकि ये जो नीचे स्केल्स बनाई हुई हैं उसके कारण ऐसा ही लग रहा है। इसमें इतना ही था, वाइजर और रैप के अलावा एज सच कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया हुआ है। अब जो हमारी दूसरी बाइक है इसी थर्ड पोर्शन में, तो उसे पिंक में रैप किया हुआ है। थोड़ा फेमाइन कलर है, बट लोगों की अपनी अपनी पसंद है, हमें तो बस वीडियो बनानी है, बट इतना बुरा भी नहीं लग रहा है। सो अगर किसी को ये पसंद आया होगा तो बिल्कुल इस तरह के रैप के साथ भी आप जा सकते हो, इट्स टोटली ऑन यू. इसमें जो मुझे एक और जो चीज़ अलग लगी है वो अगर आप पीछे साइड देखो तो बैक रेस्ट के साथ Top Rack भी लगा हुआ है। Top Rack तो देखा है मैंने बहुत सारी बाइक्स में, बट बैक रेस्ट थोड़ा सा नया लगा मुझे। सो, इन दोनों बाइक में तो इतना ही मॉडिफिकेशन था और यही कुछ रैप थे। अब जो अगली बाइक है उसमें कोई कलर रैप तो नहीं है, बट स्ट्राइपिंग की हुई है और ग्लॉसी ब्लैक में इस थोड़ा सा ऑरेंज कलर की जो स्ट्राइपिंग है वो अच्छी लग रही है और बाकी कोई ऐसा तगड़ा मॉडिफिकेशन नहीं दिखा मुझे। और ये जो नंबर प्लेट सामने के पोर्शन में लगा हुआ है, अगर उसे किसी को परचेज़ करना होगा तो इसकी जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और इसी में जो दूसरी बाइक है उसे भी नियॉन ग्रीन में स्ट्राइपिंग की गई थी, तो वो भी आप देख लो, हो सकता हो पसंद आए। अब जो हमारी लास्ट नंबर की FZ है उसमें भी काइंड ऑफ येलो में रैप किया हुआ है, जिसमें FZV2 का VISOR इंस्टॉल्ड है और साइड मिरर्स भी, जिसमें आई गारंटी की चलते वक्त कुछ भी नहीं दिखता होगा। और चारों इंडिकेटर्स भी चेंज हैं, आफ्टर मार्केट इंडिकेटर्स इंस्टॉल्ड किए हुए हैं। और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये नियॉन केबल्स के बारे में, इसने तो दोनों यूज़ किए हुए हैं, मतलब फ्रंट में दो ही यूज़ किए हुए हैं। अब तो और कन्फ्यूज़न होगा कि क्लच वायर है ये या ABS की वायर है या फिर ब्रेक ऑयल की वायर है। और बैक साइड में अपन बात करें तो टेल टाइडी इंस्टॉल्ड है जिसके साथ उल्टा करके Top Rack लगाया है, क्योंकि अगर आप इसे पिलियन के पकड़ने के लिए जो बार रहता है उसमें इंस्टॉल करोगे तो शायद होल भी करने पड़ेंगे, तो शायद इसलिए उन्होंने नीचे साइड इंस्टॉल किया है। तो यही था इस वीडियो में। आई होप ये जो FZV3 के रैप के ऊपर पार्ट टू है वो भी आपको पसंद आया होगा। और अगर आपको पार्ट थ्री भी चाहिए होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना मुझे, क्योंकि मुझे अभी भी मेरे पास कुछ बाइक्स हैं जो पार्ट थ्री में मैं इंक्लूड कर सकता हूँ और बाकी भी मैं ढूंढूंगा तो उन मैं पार्ट थ्री भी बना सकता हूँ। तो आप मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में अगर आपको पार्ट थ्री चाहिए होगा। और अगर ये वाला पार्ट टू पसंद आया होगा तो कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर चैनल पे नए हो यार तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you so much for watching the video guys.
You and me are bored of regularity.